तो अच्छा खाईए, कसरत कीजिए और जितना हो सके दवाओं से दूर रहिए क्योंकि वैसे भी आपके ना चाहते हुए भी दवाएं आपके आसपास हैं आपके खाने पीने में भी किसी ना किसी तरह से मिली हुई है हमने जानने की कोशिश की कि जर्मनी में पानी का क्या हाल है पिकनिक मनाने वाले हो या वाटर स्पोर्ट्स के शौकीन या फिर तहलने वाले सुशन आनर जील सब को अपनी तरफ खीचती है लेकिन जर्मनी की स्लोकुप्रिय जील में बैक्टीरिया की कई रसिस्टेंट किसमें मिली है ये ऐसे बैक्टीरिया हैं जिन पर एंटिबायोटिक का कोई असर नहीं होता इनसे कई तरह का इंफेक्शन हो सकता है और यहां तक की फैंपड़ों को भी ये खराब कर सकते हैं ये बैक्टीरिया सबसे ज़्यादा वहां फैलते हैं जहां एंटिबायोटिक्स का इस्तेमाल अधिक होता है यानि अस्पतालों में और जानवरों के फार्म में लेकिन अब ये पानी के सुरोत में भी पहुँच गया है प्रोफेसर योहानिस कनॉबलोख ने अपनी रिसर्च में पाया है से रिसिस्टिंट बैक्टिरिया देखे गए हैं लेकिन फिर भी हम इन पर बहुत ध्यान दे रहे हैं और समझना चाह रहे हैं कि ये किस तरह से पैलते हैं अगले सालों में हमें इस दिशा में बहुत सारी रिसर्च की जरुवत है प्रोफेसर क्नोब लॉक हमबर्ग के मेडिकल कोलेज में इंस्टिटूट फॉर हॉस्पितल हैजीन के अध्यक्ष है साल 2017 से वो एक प्रोजेक्ट कानेतु कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट के तहत वो समझना चाह रहे हैं कि वोटर ट्रीटमेंट प्लांट में पानी से मल्टी रसिस्टेंट बैक्टीरिया को कैसे हटाया जाता है उन्होंने पाया कि ज़्यादतर प्लांट्स बैक्टीरिया को कुछ हद तक ही हटाने में कामियाब रहते हैं खासकर अस्पतालों और जानवरों के फार्म के आसपास मिलने वाले पानी के स्रोथ से जोरदार बारिश के बाद बैक्टिरिया सबसे ज़्यादा संख्या में मिलते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि बारिश के पानी के साथ साथ नालों का पानी भी नदी और तालाब में पहुँच जाता है इसके अलावा पक्षियों के जरीय भी पानी में मल्टी रसिस्टेंट बैक्टीरिया पहुँच सकते हैं अच्छी बात ये है कि ये बैक्टीरिया बहुत लंबे समय तक पानी में जिन्दा नहीं रह पाते लेकिन ये समस्या का समधान तो नहीं बैक्टीरिया की प्रतिरोधी शम्ता खर्त्म हो जाती है या नहीं ये हम नहीं जानते बैक्टीरिया एक दूसरे से रेसिस्टेंस ले सकते हैं और ऐसा हो सकता है कि किसे दिन उन बैक्टीरिया के अंदर प्रतिरोधी शम्ता पहुंच जाए जो इनसानों को बिमार करने के लिए जिम्मेदार होते हैं अगर ये बیک्टिरिया उन बैक्टिरिया को अपनी क्षमता दे देते हैं जो इंसानों को बीमार करते हैं तो ऐसे में उन पर किसी भी एंटिबायाटिक का असर नहीं होगा और पानी में ऐसे जीवों की मात्रा जितनी बढ़ेगी ये खत्रा भी उतना ही बढ़ता रहेगा बैक्टीरिया में प्रती दोधिक शम्ता इसलिए भी बनती है क्योंकि एंटिबायोटिक का गलत और जरूरत से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है अगर ऐसा ही रहा तो वो दिन दूर नहीं जब एंटिबायोटिक हमारे किसी काम के नहीं रहेंगे